Hello friends, welcome to crazy GK trick. आइए daily current affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और आज है 30 अक्टूबर, तो 30 अक्टूबर के सभी Current Affairs को यहाँ पर हम डिटेल में समझ लेते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको इस टॉपिक की पीडीएफ को डाउनलोड करना है, daily current affairs की पीडीएफ चाहिए तो Crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल से या Crazy GkTrick के एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। वहां पर आपके लिए daily current affairs की पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, वहां पर जाकर आप इसे कलेक्ट कर सकते हैं। आइए आज के करंट अफेयर का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। फोर्थ एशियाई पैरा खेलों में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा है? तो देखिए, एशियाई पैरा गेम्स का आयोजन हाल ही में चीन के हांगझू में संपन्न हुआ। इस साल ये 2023 में फोर्थ एशियाई पैरा गेम्स थे फ्रेंड्स, जिसमें पदक तालिका में भारत फिफ्थ नंबर पर रहा है। आंसर डी हो जाएगा। चीन के हांगझू में फोर्थ एशियाई पैरा गेम्स 2022 में, देखिए हुए 2023 में है लेकिन ये है 2022 के। इसमें पदक तालिका में भारत पांचवें स्थान पर रहा है। भारत ने देखिए टोटल 111 मेडल इन गेम्स में अपने नाम किए, जिनमें से 29 गोल्ड मेडल है, 31 सिल्वर मेडल है और 51 ब्रॉन्ज मेडल है। ये अब तक का भारत का एशियाई पैरा गेम्स में सबसे अच्छा प्रदर्शन रहा है। अब यहाँ पर देखिए मेडल टेली मैंने आपको मेंशन की है। पहले नंबर पर एशियाई पैरा गेम्स में चाइना रहा, जहां पर इन खेलों का आयोजन भी किया गया। चाइना ने टोटल 521 मेडल अपने नाम किए, इनमें से 214 गोल्ड हैं, 167 सिल्वर हैं और 140 ब्रॉन्ज मेडल है। इसके बाद सेकेंड नंबर पर इस मेडल टेली में ईरान है, जिन्होंने एशियाई पैरा गेम्स में देखिए 131 मेडल अपने नाम किए हैं, इनमें से 44 गोल्ड मेडल है। और तीसरे नंबर पर मेडल टेली में जापान है, जिसने 150 मेडल में से 22 गोल्ड मेडल एशियाई पैरा गेम्स में अपने नाम किए हैं। यहाँ पर देखिए टॉप थ्री के बाद अब इंडिया को याद रखिए। इंडिया एशियाई पैरा गेम्स में पांचवें स्थान पर है, जिसने 111 मेडल अपने नाम किए, 29 गोल्ड, 31 सिल्वर और 51 ब्रॉन्ज मेडल। इंडिया के आप सभी मेडल याद रखिएगा, क्योंकि यहाँ से कोई भी मेडल मतलब गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज इंडिया कितना जीता है, टोटल मेडल हम कितने जीते हैं, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। और मेडल टेली में इंडिया पांचवें स्थान पर रहा है। यहाँ पर देखिए फोर्थ एशियाई पैरा गेम्स में 313 भारतीय पैरा एथलीट ने पार्टिसिपेट किया था और जो उद्घाटन समारोह था, जो ओपनिंग सेरेमनी थी फ्रेंड्स, उसमें भारत के जो फ्लैग बैरियर थे वो पारुल परमार और अमित सरोहा थे। इस बार फोर्थ एशियाई पैरा गेम्स में 44 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया है। फेई फेई इसका मैस्कॉट था और मोटो की बात करें तो हार्ट्स मीट ड्रीम्स शाइन 2023 में फोर्थ एशियाई पैरा गेम्स का मोटो है। क्लियर हो जाता है। सभी फैक्ट याद रखिएगा, सारे की सारे इंपॉर्टेंट है। मेडल टेली में इंडिया पांचवें स्थान पर रहा है।
देखिए, एशियाई पैरा गेम्स की शुरुआत सबसे पहली बार 2010 में हुई थी और पहला एशियाई पैरा गेम्स का आयोजन चीन में किया गया था 2010 में। अब जो फिफ्थ एशिया पैरा गेम्स है 2026 में जापान के नगोया में आयोजित किए जाएंगे। इन गेम्स का आयोजन एशियाई पैरालंपिक कमेटी के द्वारा करवाया जाता है। देखिए दोस्तों, अगर आपको मंथली Current Affairs की डिटेल पीडीएफ लेना है तो आप Root एप्लीकेशन या Crazy GkTrick application से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी लिंक दिया हुआ है, जहां से क्लिक करके आप ले सकते हैं। इन मंथली Current Affairs PDF में देखिए पूरे मंथ के जो सबसे ज़्यादा एग्जाम रेलेवेंट क्वेश्चन होते हैं उन क्वेश्चन को यहाँ पर डिटेल के साथ प्रोवाइड किया गया है, जो एग्जाम के लास्ट टाइम रिवीजन में आपको बहुत हेल्प करता है। तो एक बार ज़रूर क्लिक करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस राज्य में मेरा हाउ चोंगबा नामक त्यौहार मनाया गया? थोड़ा सा अलग नाम है, ध्यान से सुनिएगा। नाम है मेरा हाउ चोंगबा। यह त्यौहार मनाया गया है हाल ही में भारत के मणिपुर राज्य में। इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि मणिपुर कुछ समय पहले से एक जनजाति हिंसा का शिकार हुआ है, काफ़ी प्रॉब्लम आई थी मणिपुर में। अब यहाँ पर मेरा हाउ चोंगबा त्यौहार मनाया गया है फ्रेंड्स। यह त्यौहार भी वहाँ की जनजाति एकता को दर्शाने वाला त्यौहार है। मणिपुर के जो जाति समुदाय हैं उनके बीच एकता, अखंडता और जो बंधन है, जो उनके बीच का रिलेशन है, उसका एक प्रतीक है ये त्यौहार, जो कि वहाँ के सांस्कृतिक उत्सव के रूप में मनाया जाता है। तो मेरा हाउ चोंगबा फेस्टिवल मणिपुर राज्य में मनाया जाने वाला फेस्टिवल है, जो कि स्पेशली मणिपुर की जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है। अब इस फेस्टिवल के अलावा अगर हम मणिपुर के अदर फेस्टिवल्स की बात करें फ्रेंड्स, तो देखिए लाई हरोबा, कांग महोत्सव, संगाई महोत्सव, कूट महोत्सव और चिरोबा महोत्सव, ये अदर ऐसे फेस्टिवल हैं जो कि मणिपुर राज्य के जनजाति समुदायों में स्पेशली मनाए जाते हैं। मेरा हाउ चोंगबा भी मणिपुर राज्य का फेस्टिवल है। इसके बाद आगे आ जाइए, हाल ही में किस देश की अदालत ने भारतीय नौसेना के आठ पूर्व अफसरों को मौत की सजा सुनाई है? तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, काफ़ी सुर्खियों में है ये मामला। हाल ही में देखिए इंडियन नेवी के आठ पूर्व ऑफिसर्स को कतर की गवर्नमेंट ने मौत की सज़ा सुनाई है। वैसे ये जो मौत की सज़ा है वहाँ की अदालत के द्वारा इन्हें दी जा रही है। मुद्दा काफ़ी सुर्खियों में है और भारत की जो गवर्नमेंट है वो पूरी मेहनत कर रही है, पूरा जोर लगा रही है कि इन भारतीय नौसैनिकों को बचाया जा सके, क्योंकि वहाँ पर कतर की गवर्नमेंट के द्वारा इन पर जासूसी के आरोप लगाए गए हैं कि इन आठ पूर्व इंडियन नेवी के ऑफिसर्स ने कतर में जासूसी की है। तो जासूसी के आरोप में इन्हें सजाए मौत दी गई है। अब इंडियन गवर्नमेंट पर डिपेंड करता है कि वो कैसे अपने इन ऑफिसर्स को बचा कर ला पाती है। अब इस पर देखिए पूरा दारोमदार भारत के डिप्लोमेटिक जो रिलेशन है कतर के साथ उस पर आ जाते हैं। दोनों देशों की गवर्नमेंट देखिए बातचीत कर रही है, किसी तरह से अगर इन पूर्व सैनिकों को बचाया जा सकता है तो इंडियन गवर्नमेंट इसके लिए पूरे प्रयास कर रही है।
तो अभी हम यहाँ पर ये जान लेते हैं कि आठ पूर्व सैनिकों को जो कि इंडियन नेवी के थे, इन्हें किस गवर्नमेंट ने मौत की सज़ा दी है? तो ये कतर की कोर्ट ने इन्हें मौत की सज़ा दी है। क्लियर हो जाता है, आंसर सी हो जाएगा। अंडर 23 वर्ल्ड कुश्ती चैंपियनशिप में गोल्ड जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन है? क्वेश्चन ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए, पहले ये जान लेते हैं कि अंडर 23 वर्ल्ड कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ पर किया गया। तो इसका आयोजन देखिए हाल ही में अल्बानिया की कैपिटल तिराना में किया गया है, जिसमें अंडर 23 वर्ल्ड कुश्ती चैंपियनशिप में भारत की रितिका हुड्डा ने 76 किलोग्राम भार वर्ग में गोल्ड अपने नाम किया है। आंसर ए हो जाएगा रितिका हुड्डा। और इस तरह से रितिका हुड्डा अंडर 23 वर्ल्ड कुश्ती चैंपियनशिप में भारत के लिए गोल्ड जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई है। अगर हम पुरुष की बात करें तो ये अमन सहरावत है फ्रेंड्स, जिन्होंने 2022 में स्पेन में आयोजित इसी कुश्ती चैंपियनशिप में 57 किलोग्राम भार वर्ग में गोल्ड अपने नाम किया था। और इस तरह से last year Aman Sehrawat under 23 world कुश्ती चैंपियनशिप में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी बन गए थे। और अब महिला खिलाड़ी कौन बनी है तो ये है रितिका हुड्डा। इन्होंने फाइनल में अमेरिका की कैनेडी एलेक्सिस ब्लेड्स को हराया है और इस प्रतियोगिता का गोल्ड अपने नाम किया। इसी प्रतियोगिता में देखिए भारतीय खिलाड़ी नेहा शर्मा ने 55 किलोग्राम भार वर्ग में सिल्वर और नितिका ने 59 किलोग्राम भार वर्ग में ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया है। अब इस कुश्ती चैंपियनशिप की बात करें तो ये एथलीटों की एक कुश्ती विश्व चैंपियनशिप है फ्रेंड्स, ऐसे एथलीटों की जो कि 23 वर्ष से कम आयु के हैं। इसका आयोजन यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग के द्वारा किया जाता है और इसकी सबसे पहली बार शुरुआत 2017 में की गई थी। इसके बाद क्वेश्चन देखिए, breaking the mould reimagining Indian economy future book किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए ब्रेकिंग द मोल्ड नाम की जो बुक है फ्रेंड्स, ये रघुराम राजन और रोहित लांबा के द्वारा लिखी गई है। यहाँ पर आप रघुराम राजन को स्पेशली जानते होंगे, ये आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं फ्रेंड्स, जिन्होंने संयुक्त रूप से रोहित लांबा के साथ मिलकर ब्रेकिंग द मोल्ड नाम की बुक लिखी है। यहाँ पर रोहित लांबा भी एक बहुत ही फेमस अर्थशास्त्री है। अब इस बुक में किसकी बात की गई है, अगर हम इसकी बात करें तो देखिए रघुराम राजन और रोहित लांबा की इस बुक में भविष्य में भारत की आर्थिक प्रगति के बारे में बताया गया है। भारत की जो इकोनॉमिक प्रोग्रेस है उसमें क्या-क्या हर्डल्स आ सकते हैं, कैसे वो डेवलप हो सकती है, इन सभी के बारे में ब्रेकिंग द मोल्ड नाम की पुस्तक में बताया गया है। पिछले साल देखिए रघुराम राजन की एक और बुक पब्लिश हुई थी जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, fault lines how hidden fracture still threaten the world economy. ये रघुराम राजन की पुस्तक है फ्रेंड्स, जो कि लास्ट ईयर प्रकाशित हुई थी और इसने Financial Times business book of the year का अवार्ड अपने नाम किया था। और अब breaking the mould reimagining India's economy future Raghuram Rajan और रोहित लांबा के द्वारा संयुक्त रूप से लिखी गई है।
ओके, यहाँ तक के देखिए सभी क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे। अब आ जाइए आज की कंट्री इन न्यूज़ में, हम एशिया के देश किर्गिस्तान को यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। किर्गिस्तान जो कि देखिए एशिया महाद्वीप का एक देश है फ्रेंड्स, इसकी कैपिटल बिश्केक है। किर्गिस्तानी सोम यहाँ की ऑफिशियल करेंसी है और सादिर जापारोव वर्तमान में यहाँ के प्रेसिडेंट के पद पर हैं। पड़ोसी देशों की बात करें तो कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान और चीन ये चार किर्गिस्तान के पड़ोसी देश हैं। पोबेडा पीक यहाँ की सबसे ऊंची चोटी है और नारिन नदी किर्गिस्तान की सबसे लंबी नदी है। वर्तमान में यहाँ पर तीन यूनेस्को साइट्स हैं, जिनमें सुलेमान पहाड़, वेस्टर्न तियन शान और सिल्क रोड प्रमुख है। यहाँ पर देखिए सिल्क रोड को हमने लास्ट सेशन में भी डिस्कस किया था। ये तीन चार देशों में फैली हुई है जो कि यूनेस्को साइट का दर्जा प्राप्त है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ पर एक इस फैक्ट को भी याद रखिएगा कि भारत और किर्गिस्तान के मध्य में संयुक्त रूप से खंजर सैन्य अभ्यास का आयोजन किया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। क्वेश्चन देखिए, चर्चित जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना किस केंद्र शासित प्रदेश या राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो योजना है इसे दोबारा एक बार फिर से नई दिल्ली सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। अब यहाँ पर देखिए दोबारा इसलिए बोला मैंने क्योंकि पहली बार नई दिल्ली सरकार के द्वारा इस योजना को 2018 में लॉन्च किया जा चुका है। राज्य के जो गरीब हैं, जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं, उन्हें आर्थिक रूप से सशक्त बनाना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। योजना के तहत देखिए राज्य के जो पिछड़े लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, उन्हें मेडिकल, इंजीनियरिंग या सिविल सर्विसेज की जो कोचिंग्स हैं वो मुफ्त में प्रदान की जाने वाली है। तो इसे ही जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना के नाम से नई दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है। हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री ली केकियांग का निधन हो गया? काफ़ी फेमस देखिए एक पर्सनालिटी है ली केकियांग। ये चीन के पूर्व प्रधानमंत्री के पद पर रह चुके हैं, जिनका हाल ही में देखिए 68 वर्ष की आयु में एक लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया है। ली केकियांग 10 साल तक चीन के प्रधानमंत्री के रूप में कार्य कर चुके हैं। इनके अलावा जो अदर निधन हुए हैं हाल ही में, अगर हम उनकी बात करें तो गीता प्रेस के देखिए ट्रस्टी बैजनाथ अग्रवाल का भी हाल ही में निधन हुआ है और उड़िया संगीत निदेशक और गीतकार स्वरूप नायक का भी हाल ही में निधन हो गया है। स्वरूप नायक को स्पेशली याद रखिएगा, ये उड़िया संगीत निदेशक है फ्रेंड्स। और इसके अलावा ली केकियांग पूछे जा सकते हैं, चीन के पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। आगे आइए, हाल ही में घड़ी निर्माता कंपनी रोडो का ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो रोडो जो कि देखिए घड़ी निर्माता ग्लोबल कंपनी है फ्रेंड्स, इसने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर इंडिया में कटरीना कैफ को नियुक्त किया है। कटरीना कैफ जो कि एक बॉलीवुड एक्ट्रेस है फ्रेंड्स, इन्हें हाल ही में घड़ी निर्माता कंपनी रोडो ने अपना ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है।
देखिए, कटरीना कैफ के अलावा भारत के जो बॉलीवुड एक्टर ऋतिक रोशन हैं, ये भी इस घड़ी निर्माता कंपनी रोडो के ब्रांड एम्बेसडर हैं। ये विश्व की ऐसी पहली कंपनी है फ्रेंड्स रोडो, जो कि देखिए स्क्रैच प्रूफ घड़ी बनाने के लिए जानी जाती है। इस कंपनी का मुख्यालय स्विट्जरलैंड के लेंगाऊ में स्थित है और एंड्रियन बॉसहॉर्ड वर्तमान में इस कंपनी के सीईओ के पद पर हैं। भारत में इनके दो global brand ambassador Katrina Kaif और ऋतिक रोशन हैं। किस स्टेट गवर्नमेंट ने हाल ही में घोषणा की है कि आज़ादी से पहले के राज्य के जितने भी सरकारी स्कूल हैं उन्हें हेरिटेज स्कूल घोषित किया जाएगा? तो ये जो घोषणा है फ्रेंड्स, हाल ही में अरुणाचल प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा की गई है। अरुणाचल प्रदेश ने यह घोषणा की है कि राज्य में जितने भी ऐसे सरकारी स्कूल हैं जो कि देखिए आज़ादी के पहले निर्मित हुए थे, जिनका अस्तित्व आज़ादी के पहले से है, उन्हें अब राज्य में हेरिटेज स्कूल घोषित किया जाएगा। और इसके लिए जो स्कूल परिसर है, स्कूल की जो बाउंड्री है, उसके अंदर देखिए म्यूजियम बनाया जाएगा और साथ ही साथ जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके निर्माण पर भी ध्यान दिया जाएगा। तो ये जो अनाउंसमेंट है, ये जो घोषणा है, अरुणाचल प्रदेश सरकार के द्वारा हाल ही में की गई है। अरुणाचल प्रदेश जो कि देखिए पूर्वी भारत का एक राज्य फ्रेंड्स, इसकी कैपिटल ईटानगर है और लेफ्टिनेंट जनरल के टी परनायक इस राज्य के वर्तमान में गवर्नर के पद पर हैं और पेमा खांडू वर्तमान में अरुणाचल प्रदेश के सीएम के पद पर हैं। इसके बाद आज के करंट अफेयर का सबसे आखिरी क्वेश्चन देखिए, भारत में पैदल सेना दिवस मतलब इन्फेंट्री डे कब मनाया जाता है? तो भारत में देखिए पैदल सेना दिवस जो है ये हर साल 27 अक्टूबर को मनाया जाता है। भारत में जो पैदल सैनिक हैं उनके बलिदान के सम्मान में हर साल 27 अक्टूबर को पैदल सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस बार 2023 में सतहत्तरवां इन्फेंट्री डे सेलिब्रेट किया जा रहा है। अब देखिए ये जो डे है फ्रेंड्स, ये भारत की स्वतंत्रता में होने वाली एक सैन्य घटना की याद में मनाया जाता है। 27 अक्टूबर 1947 को जब पाकिस्तानी सेना और वहां के आतंकवादी संगठन ने भारत के जम्मू कश्मीर पर संयुक्त रूप से आक्रमण किया था, तो इस क्षेत्र में भारत की सिख रेजिमेंट की जो पहली बटालियन थी, जो पैदल सैनिक थे, उन्होंने भारतीय धरती को इनसे बचाया था और इस लड़ाई में जीत हासिल की थी। इसी उपलक्ष्य में हर साल पैदल सेना दिवस के रूप में 27 अक्टूबर को मनाया जाता है, क्योंकि ये जो घटना है ये 27 अक्टूबर को हुई थी। अब इसके अलावा देखिए अक्टूबर के अदर डेज की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस 2 अक्टूबर को, विश्व कपास दिवस 7 अक्टूबर को, राष्ट्रीय डाक दिवस 10 अक्टूबर को, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 11 अक्टूबर को और विश्व खाद्य दिवस के रूप में हर साल 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो ये सभी ऐसे डे हैं फ्रेंड्स जो कि आपको अक्टूबर से याद रखने चाहिए। इसके अलावा 27 अक्टूबर को हर साल पैदल सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है।
तो यहाँ पर देखिए 30 अक्टूबर के हमने सभी Current Affairs को डिटेल में समझ लिया। अब आज की फैक्ट शीट में हम योजनाएं, प्लान्स और जो सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट की जो स्कीम्स हैं उनको यहाँ पर आगे बढ़ाते हैं। लास्ट सेशन में भी हमने इन्हें कवर किया था। आइए देखते हैं। A help programme Uttarakhand government का प्रोग्राम है। हिमाचल प्रदेश की सरकार के द्वारा संजीवनी परियोजना को शुरू किया गया। स्कूल चलो अभियान उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट का अभियान है। छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना की शुरुआत की गई है। लाडली लक्ष्मी और लाडली बहना योजना ये एमपी गवर्नमेंट की योजना है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल के द्वारा दीदी सुरक्षा कवच अभियान की शुरुआत की गई है। बंधन बैंक जो कि देखिए एक बैंक है फ्रेंड्स, इसके द्वारा जहां बंधन वहां ट्रस्ट अभियान की शुरुआत की गई। तमिलनाडु सरकार के द्वारा फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी योजना की शुरुआत की गई है। अरुणोदय 2.0 योजना और बाजरा मिशन असम सरकार के द्वारा शुरू की गई योजनाएं हैं। और अरुणाचल प्रदेश की एक और योजना आप याद रखिए, सेवा आपके द्वार 2.0 योजना, ये अरुणाचल प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू की गई है। तो सभी स्कीम्स को याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अब आ जाइए लास्ट डे के सेशन में जो Current Affairs हमने डिटेल में समझा था उसे हम एक बार यहाँ पर रिवाइज कर लेते हैं। पहला देखिए, global digital innovation India mobile congress 2023 की थीम है। नीलावो कुदीचा सिम्हांगल नाम से एस सोमनाथ ने अपनी आत्मकथा को लिखा है। विश्व ऊर्जा आउटलुक 2023 को अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के द्वारा जारी किया गया है। बन्नी उत्सव आंध्र प्रदेश राज्य में मनाया जाता है। फोर्थ एशियाई पैरा खेलों में भारतीय पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी प्रमोद भगत ने गोल्ड मेडल बैडमिंटन में अपने नाम किया है। यूरोपीय संघ और भारत के मध्य में पहला संयुक्त नौसैनिक अभ्यास गिनी की खाड़ी में आयोजित किया गया। इंटरनेशनल माइग्रेशन आउटलुक 2023 को आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन मतलब OECD के द्वारा जारी किया गया है। आगे आइए, भारत के पहले घरेलू निर्मित रेफरेंस फ्यूल को इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने विकसित किया है। सुल्तान इब्राहिम सुल्तान सिकंदर को मलेशिया का नया किंग चुना गया है। रॉबर्ट फिको हाल ही में यूरोपीय देश स्लोवाकिया के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं। तो ये सभी ऐसा Current Affairs है फ्रेंड्स जो हमने लास्ट डे के सेशन में डिटेल में समझा था। अब आज के लिए आप सभी के लिए आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, ग्रेट बैरियर रीफ किस महाद्वीप में स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में काफ़ी बार ये क्वेश्चन देखने को मिला है, इसलिए कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इसके अलावा दोस्तों आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब आपके लिए Crazy GkTrick के सभी कोर्सेस वेबसाइट पर भी अवेलेबल है।
ये सभी कोर्सेस आप सभी की रिक्वायरमेंट और लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को ध्यान में रखकर डिज़ाइन किए गए हैं। यहाँ हम बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ कॉम्प्रिहेंसिव लर्निंग पर फोकस करते हैं, तो एक बार ज़रूर वेबसाइट पर विजिट करें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।